नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं ANUP MULTIPURPOSE ENGLISH CLASSES और मैं हूं अनूप सर। आज फिर मैं आपके लिए इस वीडियो में एडजेक्टिव का पार्ट टू लेकर आया हूं, ठीक है ना। पिछले क्लासेज में हम लोगों ने एडजेक्टिव का पार्ट वन पढ़ा था और उसमें हम लोग पार्ट वन में एडजेक्टिव और इसके काइंड्स के बारे में जाने थे और वो भी ट्रिक के साथ। हमारा काइंड का ट्रिक बताया गया था पार्ट वन में एडजेक्टिव का पेन क्यों दी, ठीक है। तो इसी तरह से पार्ट टू में भी हम आपके लिए एडजेक्टिव के ट्रिक ले लेकर आए हैं, ठीक है ना। और इसमें जैसा कि आपने थंबनेल में देखा कि कौन-कौन से ऐसे एडजेक्टिव्स हैं जिसके पहले ना तो मोर का यूज होता है और ना ही मोस्ट का, और उसमें हमने ट्रिक में दे रखा है यूपीएससी में होल फैट गर्ल, ठीक है। तो आइए जानते हैं उस थंबनेल में दिए गए कोड को आज हम लोग डिकोड करेंगे, ठीक है ना। तो जानिए कि वो क्वेश्चंस हमारा देखिए क्या कहता है, कौन-कौन से ऐसे एडजेक्टिव्स हैं जिसके पहले ना तो मोर का यूज होता है और ना ही मोस्ट का, ठीक है। तो ये सवाल एग्जामिनेशंस में, चाहे आप SSC के एग्जामिनेशंस देते हो, BANK के एग्जामिनेशंस देते हो, DEFENCE के किस, किसी भी सेक्टर के आप एग्जामिनेशंस देते हो, ठीक है ना, इससे बहुत बार क्वेश्चंस पूछा जा चुका है एग्जामिनेशंस में, ठीक है। तो आइए जानते हैं कि ये कौन-कौन से ऐसे लिस्ट हैं जिसके पहले ना तो मोर का यूज किया जाता है और ना ही मोस्ट का यूज किया जाता है। देखिए इसको हमने थंबनेल में भी दे रखा था कि यूपीएससी में होल फैट गर्ल, ठीक है ना। तो आइए हम आज यूपीएससी में होल फैट गर्ल के ट्रिक कोड को डिकोड करते हैं। देखिए यू से हमारे चार ऐसे एडजेक्टिव्स हैं, ठीक है ना। यू से चार एडजेक्टिव हैं, पी से दो एडजेक्टिव हैं, एस से एक एडजेक्टिव है, सी से दो एडजेक्टिव हैं, एम से दो एडजेक्टिव हैं, ई से दो एडजेक्टिव है। होल एक कंप्लीट वर्ड है, होल एक कंप्लीट एडजेक्टिव है, ठीक है ना। एफ से एक एडजेक्टिव है, ए से एक एडजेक्टिव है, टी से एक एडजेक्टिव है, जी से एक एडजेक्टिव है, आर से दो एडजेक्टिव है एंड एल से भी एक एडजेक्टिव है। अब इसी ट्रिक कोड को हम इसको डिकोड करेंगे कि यू से कौन-कौन से ऐसे एडजेक्टिव्स हैं जिसके पहले मोर या मोस्ट का यूज नहीं किया जाता है, पी से कौन-कौन से ऐसे दो एडजेक्टिव्स हैं जिसके पहले मोर या मोस्ट का यूज नहीं किया जाता है, एस से कौन ऐसे एक एडजेक्टिव्स हैं जिसके पहले मोर या मोस्ट का यूज नहीं किया जाता है। सो ऑन, इस तरह से हम अभी हम इसको डिकोड करेंगे। तो आइए जानते हैं कि वो कोड कौन-कौन से हैं, वो लिस्ट कौन-कौन से हैं जिसके पहले मोर या मोस्ट का यूज नहीं किया जाता है। तो यू से हमारा है चार वर्ड हैं, है ना, यूनिक, यूनिवर्सल, अनमैच्ड, अनपैरेलल्ड। जी हाँ, यू से हमारे चार वर्ड हैं, कौन-कौन? यूनिक, यूनिवर्सल, अनमैच्ड, अनपैरेलल्ड, जिसके पहले मोर या मोस्ट का यूज नहीं किया जाता है। इसी तरीके से पी से हमारे दो ऐसे एडजेक्टिव्स हैं जिसके पहले मोर या मोस्ट का यूज नहीं किया जाता है, और वो दो एडजेक्टिव कौन हैं?
परफेक्ट तथा पैरेलल, ठीक है ना। U P S C, S से एक ऐसे एडजेक्टिव हैं जिसके पहले मोर या मोस्ट का यूज नहीं किया जाता है और वे क्या है हमारे स्फेरिकल, ठीक है। सी से भी हमारे सामने दो ऐसे एडजेक्टिव्स हैं जिसके पहले मोर या मोस्ट का यूज नहीं किया जाता है और वो क्या है, कंप्लीट सर्कुलर, ठीक है। इसी प्रकार से एम से भी हमारे सामने दो ऐसे एडजेक्टिव्स हैं जिसके पहले मोर या मोस्ट का यूज नहीं किया जाता है और वो क्या है, मिल्की मेजर या मेजर मिल्की, ठीक है। इसी तरीके से हमारे सामने ई से भी दो ऐसे एडजेक्टिव्स हैं जिसके पहले मोर या मोस्ट का यूज नहीं किया जाता है और वो एडजेक्टिव क्या है, एक्सट्रीम एक्सीलेंट। जी हाँ, एक्सट्रीम एक्सीलेंट। और होल एक कंप्लीट वर्ड है, होल एक कंप्लीट एडजेक्टिव है जिसके पहले मोर या मोस्ट का यूज नहीं किया जाता है। यूपीएससी में होल फैट गर्ल। एफ से हमारे एक ऐसे एडजेक्टिव हैं जिसके पहले मोर या मोस्ट का यूज नहीं किया जाता है और वो कौन सा एडजेक्टिव है, जी हाँ, फैट, ठीक है। ए से भी एक एडजेक्टिव है जिसके पहले मोर या मोस्ट का यूज नहीं किया जाता है और वो क्या है, एब्सोल्यूट। टी से एक एडजेक्टिव है जिसके पहले मोर या मोस्ट का यूज नहीं किया जाता, वो क्या है, ट्रिएंगुलर। जी से एक एडजेक्टिव गोल्डन। आर से भी एक ऐसे एडजेक्टिव से, सॉरी आर से ऐसे दो एडजेक्टिव्स हैं जिसके पहले मोर या मोस्ट का यूज नहीं किया जाता है और वो क्या है हमारे राउंड तथा रेक्टेंगुलर। और यूपीएससी में होल फैट गर्ल और एल से जो यहाँ कोड दिया गया था वो हमारा क्या है, ल्यूनर, जिसके पहले मोर या मोस्ट का यूज नहीं किया जाता है। ये तो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि कौन-कौन से ऐसे एडजेक्टिव्स हैं जिसके पहले मोर या मोस्ट का यूज नहीं किया जाता है। अब आइए जानते हैं कि एग्जामिनेशंस में किस प्रकार से इससे क्वेश्चंस दिए जाते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं, देखिए एग्जाम्पल के रूप में हमने दे रखा है find the error part of the sentence if any has. इससे एग्जामिनेशंस में कॉमन एरर के रूप में क्वेश्चंस दिए जाते हैं, चाहे वो आप SSC की तैयारी कर रहे हों या BANK की तैयारी कर रहे हों या DEFENCE की तैयारी कर रहे हों, ठीक है ना। तो देखिए हमारे सामने क्वेश्चंस क्या हैं। क्वेश्चंस है the tranquil beauty of the Mona Lisa is the most unique, no error D. जैसा कि हम लोग जानते हैं कि कॉमन एरर क्या होता है, एक सेंटेंस होता है, कॉमन एरर क्या है, एक सेंटेंस होता है, इस सेंटेंस को चार से पांच पार्ट में डिवाइड कर दिया जाता है और पूछा जाता है कि किस पार्ट में एरर है। जी हाँ, एक पार्ट दूसरे पार्ट से कनेक्टेड होता है, ये बात आपके माइंड में होना चाहिए, ठीक है। तो देखिए कि ये क्या एरर है। जैसा कि हमने ये क्वेश्चन जो दिया है रूल नंबर वन के आधार पर दिया है, और वो रूल नंबर वन हमारा क्या है कि कौन-कौन से ऐसे एडजेक्टिव्स हैं जिसके पहले ना तो मोर का यूज किया जाता है और ना ही मोस्ट का यूज किया जाता है। तो देखिए अभी आपको बताया गया कि जो लिस्ट उसी से ये क्वेश्चन दिया गया है, the tranquil beauty of the Mona Lisa is the most unique. अब जैसे ही आपके सामने ये यूनिक आया, आपके पहले ये दिमाग में आ गया कि अभी मैंने बताया कि यूनिक के पहले मोर या मोस्ट का यूज नहीं किया जाता है, और आपको तुरंत ये चारों वर्ड याद आ गए। वो चार वर्ड यू से कौन-कौन से हैं? Unique, universal, unmatched, unparalleled. Unique, universal, unmatched, parallel के पहले ना तो मोर का यूज किया जाता है और ना ही मोस्ट का यूज किया जाता है, इसलिए एरर किस पार्ट में मिला? सी पार्ट में। यहाँ से आपको क्या करना है, यूनिक के पहले मोस्ट को हटाना है। जी हाँ, यूनिक के पहले आपको मोस्ट को हटा देना है, ठीक है। आइए इसी के साथ क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं, और क्वेश्चन नंबर टू क्या कहता है, जो देखिए क्वेश्चन नंबर टू कहता है he gave the more complete account of his experiences. जी हाँ, जैसे ही आपने देखा कंप्लीट तो आपके दिमाग में आ गया कि कंप्लीट के पहले ना तो मोर का यूज किया जाता है और ना ही मोस्ट का यूज किया जाता है, तो इसलिए एरर किस पार्ट में मिला? बी पार्ट में मिला, और वो एरर क्या है, कंप्लीट के पहले मोर का यूज नहीं किया जाता है। अब यहाँ पे आपके सामने सी से है कंप्लीट, और हमने अभी इससे दो ऐसे एडजेक्टिव बताए सी से जिसके पहले मोर या मोस्ट का यूज नहीं किया जाता है, और वो क्या है हमारे सामने, कंप्लीट सर्कुलर, ठीक है ना। तो इसके पहले मोर या मोस्ट का यूज नहीं किया जाता है। यहाँ देखिए हमने इसका एक्सप्लेनेशन फिर से दे दिया है, ठीक है ना। आंसर वन इसमें क्वेश्चन नंबर वन का आंसर सी होगा, उसमें हमने लिखा है remove most before unique because unique neither takes more nor most before it, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू का आंसर बी होगा, उसमें लिखा गया है remove more before complete because it neither takes more nor most. I hope कि क्वेश्चन नंबर वन आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि कौन-कौन से ऐसे एडजेक्टिव्स हैं जिसके पहले ना तो मोर का यूज किया जाता है और ना ही मोस्ट का यूज किया जाता है। और ये 21 लिस्ट आपके माइंड में आ गए होंगे कि यूपीएससी में होल फैट गर्ल के ट्रिक कोड को डिकोड करने पर इसका क्या आंसर निकलता है, ठीक है। तो जो लोग हमारे चैनल से नए जुड़े हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वो हमारे चैनल को लाइक कर ले, सब्सक्राइब कर ले तथा बेल बटन पर क्लिक कर ले, ताकि हमारे आने वाले वीडियो का लेटेस्ट नोटिफिकेशंस आपको मिलता रहे। और जो लोग हमारे चैनल से पुराने रूप से जुड़े हुए हैं, उनको मेरी तरफ से थैंक यू। अब इसी के साथ ANUP MULTIPURPOSE ENGLISH CLASSES को इजाज़त दीजिए और फिर मैं आपके लिए ट्रिक के साथ एडजेक्टिव का पार्ट थ्री लेकर आऊँगा। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए।